हाई गुड अफटर्नून फ्रेंज आप सबका आपके अपने यूटीब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए सबसे पहले हम डेटा पॉइंट को डिसकस करें लास्ट वीडियो में डेटा पॉइंट अपडेटेड नहीं था तो मैंने आपको बताया था कि डेटा करूड के आसपास cash में बाइंग किया है वहीं दिया इस की बात करें तो यह दो दिन से continuously net seller है परसु इन्होंने लगबख 1200 करूड के आसपास cash में selling किया और कल भी इन्होंने 770 करूड के आसपास cash में selling किया बट यह जो buying का number है यह बहुत जादा है 2600 करूड है तो यह थोड़ा हमें एक positive sentiment show कर रहा है तो according to cash तो cash market के हिसाब से market का sentiment है वो strong रहने के chances है अगर हम derivative का data देखे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो client है उन्होंने कल के लिए long position के करेट के लगबग 1400 के आसपास plus short covering की है डिया इस की बात करें तो यह लगबग 5000 के आसपास इनों ने short position यहाँ पे create किया बट जो alarming है यहाँ पे जो इनका contract है यह आपका all time high के आसपास आ रहा है लगबग 62,000 के आसपास इनके total short contract हो चुक है आज तक तो यह इनका fear factor यहाँ पर दिखा रहा है कि जनरली यह अपने position को जो cash में buying करते हैं उसको hedge करने के लिए यह short position index के अंदर create करते हैं तो अगर यह short position जो है यह 62,000 के उपर जा रहा है it means कि इनको ऐसा लगता है कि market का top अप कहीं न कहीं बन चुका है और एक selling pressure आ सकता है तो इसलिए अपने cash के stock को यह hedge कर रहा है अगर हम FIS की बात करें तो यहाँ पर कोई खास activity देखने को नहीं मिली इन्होंने थोड़ी बहुत short position क्लोज किया थोड़ी बहुत long position क्लोज किया प्लस प्रॉप डेस्क ने यहाँ पर लॉंग नहीं की है 4500 के आसपास और 3000 के आसपास fresh short contract यहाँ पर इन्होंने close किया तो टोटल फ्यूचर के अंदर कोई खास activity देखने को नहीं मिली लगभग 17-1800 के आसपास जो contract है वो इशारा कर रहा है future का data भी हमें strength के तरफ इशारा कर रहा है क्योंकि हाँ पे short covering की गई है बट इसे हम थोड़ा neutral लेकर चलेंगे और option का data भी हमें एक strength के तरफ का इशारा कर रहा है means कि according to data point जो market का sentiment है वो strong रहने के chances है यह data point हमें suggest कर रहा है अगर हम चार्ट पे चलके देखे क्योंकि हम कोई भी trade जो है वो सरी data point के भी हाप पे नहीं लेते हैं हम चार्ट को ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं और हम price action पे अपने trade को प्लान करते हैं तो हमने कल discuss किया था कि in case अगर यहां पर हमें निफटी जो है एक चैनल के अंदर trade कर रहा है यह नीचे का चैनल है यहां से बार-बार bounce कर रहा है और यहां पर यह उपर का channel है तो यहां से यह बार-बार resistance लेकर हमें एक selling देखने को मिल रहा है तो यहां कहीं हमें एक price action दि double top का formation दिखता है तो हम यहाँ पर short करना prefer करेंगे reason being क्योंकि यह काफी time से इस pattern को follow कर रहा है तो एक बार stopless trigger जरूर होगा जब भी यह breakout देगा तो stopless trigger होगा तो but हम conservative side में अगर यहाँ पर हमें कुछ price action दिखता है यहाँ पर कुछ इस type का price action दिखता है तो फिर हम यह breakout पर buy करेंगे नीचे का stopless और one is to two के लिए हम plan करेंगे बट यह price action दिखने के बाद ही हम long करेंगे नहीं तो हम long का trade नहीं लेंगे हम shotting के लिए यहाँ पर plan करेंगे बहुत बड़ा gap up खुल जाता है तो हम अपना 5 और 13 period moving average का combination यहाँ पर देखेंगे और वहाँ के हिसाब से हमें जो trade मिलेगा हम वो trade plan करेंगे अगर हम bank nifty की बात करें तो bank nifty में भी आपको कुछ ऐसा ही pattern देखने को मिलेगा कि यह downwards looping channel में चल रहा है continuously हमने discuss किया था कि यह उपर का trend line है और यह नीचे का trend line है तो bank nifty भी यही कर रहा है कि यह नीचे आता है इसके बाद इसको touch करता है फिर उपर bounce करता है तो हमें यहाँ पर कोई touch point मिला नहीं तो bank nifty में कल कोई trade आपको मिला नहीं होगा बट अब यह higher end पर चल रहा है तो यहाँ पर अगर कोई हमें price action दिखता है माल लिजे कि कुछ इस type का 5 minute पर price action दिखता है तो हम एक बार यहाँ पर short करने का risk लेंगे swing के उपर का stop loss रखेंगा और 1-2 के लिए plan करेंगे long हम तभी करेंगे जब इस channel का breakout होता है breakout होने के बाद यहाँ पर इसको retest करके फिर एक price action बनता है तो अगर यह swing का breakout होता है तो ही हम फिर long का side का trade यहाँ पर prefer करेंगे अगर मान लिजे कि हमने यहाँ पर short के और यह उपर को breakout दे दिया तो एक बार stop loss trigger होगा या फिर हमने यहाँ पर आके long किया यह नीचे को breakdown दे दिया तो इसलिए हम conservative side में trade प्लान कर रहे है कि हमें जब कोई price action दिखेगा यहाँ पर तभी short करेंगे या फिर यहाँ पर कोई price action दिखेगा तभी हम long करेंगे तो यह bank nifty nifty का view हो गया अगर हम बात करें stocks के तो पहला stock जो chart पर अच्छा लग रहा है वो बजाज fin sub है बजाज fin sub में यह काफी aggressive trade होगा मैं weekly chart पर आपको दिखाना चाहूँगा अगर हम weekly chart पर देखे तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि यह जो ऊपर का move था यह 5 move में आया तो यह A का formation हुआ then after यहाँ यह correction मतलब कि यह wave आपका यहाँ पर 5th wave complete हुआ then after बजाज fin sub जो है वो एक correction में correction pattern क्या बन रहा है यह A, यह B, यह C तो इसे हम W consider करेंगे यह 3 move में आया यहाँ पर कोई move का identified move नहीं है यह unidentified move है तो हम इसे X consider करेंगे यह double correction में चल रहा है और यहाँ पर अगर देखेंगे तो यह 3 move में आया तो हम इसे यह Y consider करेंगे और यहाँ पर यह double X का formation कर सकता है अभी हम confirm हो के नहीं कहा सकते बट अगर यह 61% के नीचे trade करना start करता है यहाँ पर double X का formation हो गया और फिर हमें एक down move देखने को मिलेगा जो down move हमें देखने को मिलेगा वो इधर कहीं trend line के आसपास में आके देखने को मिलेगा यह trend line है मैंने यह आपका zero और X का जो trend line है इसको copy करके यहाँ पर W पर paste किया तो यह trend line तभी होगा जब यह swing का breakdown होता है तो हम यहाँ पर wait करेंगा अगर माल लिजी यह 61% के नीचे trade करना start करता है 1604 के नीचे trade करना start करता है तो फिर हम एक selling pressure देखने को मिल सकता है तो इसके नीचे 1604 के नीचे हम इसको short करेंगे उपर में हम 5-7 रुपया का या फिर 10 रुपया का stop loss रखेंगे और नीचे में 1-2 के लिए हम प्लान करेंगे नेक्स टॉक की बात करेंगे तो ACC ACC हमने कल भी डिसकस किया था बट हमें हमनारा trade मिला नहीं हमने यह decide कि अगर यह flat खुलता है और इस swing को break करता है तो हम करेंगे और नीचे में उपर में हम 7-8 रुपया का stop loss रखेंगे 1-2 के लिए हम target प्लान करेंगे बट यह यहां पर एक inside candle बनाता हो दिख रहा है तो कल अगर इसका breakdown होता है तो एक अच्छा momentum देखने को मिल सकता है तो कल वापस से शॉटिंग के लिए हम रखेंगे अगर 1770 या फिर 1775 के नीचे यह trade करना start करता है या फिर जो conservative है इस swing का breakdown होता है यह red candle का तो फिर हम इसको short कर सकते ऊपर में 7-8 रुपया का stop loss 1-2 के लिए plan करेंगे अगर यह थोड़ा gap up खुलता है या फिर यहां flat खुलके ऊपर को निकल जाता है तो हम इस trade को avoid कर देंगे हम और interested नहीं है NMTC में एक अच्छा price pattern देखने को मिल रहा है यह भी हमने decide के था कि यहां पे हम long करेंगे अगर इसका breakout होता तो बहुत बड़ा gap up खुला और gap up खुलने के बाद एक halt candle यहां पर बनाया है तो कल अगर यह breakout करता है मतलब कि 1325 1350 के उपर trade करना start करता है तो एक stock के container cop यहां पे भी एक अच्छा price action आपको देखने को मिलेगा यह continuously आपको 12345 के pattern में यहां पर correction हुआ और यह अब ऊपर को अपना जो journey है वो resume कर रहा है तो अगर gap up खुल जाता है तो हम trade को avoid कर देंगे हम interested नहीं है यहां फिर gap down कुलता है तो भी हम trade को avoid कर देंगे अगर य यहां पर gap pending है इस gap को यह फिल करने की कोशिश करेगा तो फिर हम इसे long करेंगे नीचे में 3 रुपय का stop loss और 1-2 के लिए हम यहां पर target plan करेंगे और right friends I hope आपको यह वीडियो पसंद आया वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को ज्या ढौण कीब अवीडियो